तो दोस्तो सबसे ज्यादा आज कल आने वाले फाल्ट क्या है आप लोग को बताएंगे इस वीडियो में दोस्तो इनके खर सब रूम में हर जगा लाइट पहुंच रहा बस एक रूम में लाइट नहीं जा रहा हमने यहां पर आया है और चेक किया है तो यह दो साकेट लगे ह नहीं है तो दूसरे पॉइंट में हमारा टेश्टर जला है यानि इनके घर एक ही साकेट में दोनों में फेस आ रहा तो दोस्तों इसका region क्या है मतलब क्या इसमें मुश्किल हो सकता कि क्या चीज का फाल्ट है कि इसा इनके रूम में नहीं आ रहा है तो दोस्तों इस वीड केर्ले कहाता दो है उसके बाद इसमें चार ईस्कूरू लगे रहते हैं यह झाल कि यह केरा आप सबीको दिखाएंगे इसमें क्या फाल्ट है कि आए अगे तो दोस्तों वोड हमने खौल दिया है खोलने के बाद आप देख रहंए कि काफी ज्यादा तार है यहां पे तो तो तार कोई मुश्किल नहीं है जो अगर अलक्टिसियन है तो समझ जाएंगा अगर नए आदम थो समझने में मुश्किल होगा तो इस में क्या करना है क्या करना अगर देखिए अगर आपके कहीं कि रूम हो चाहें घर हो अगर आपके ऐसा मतलब दिखने को आए कि दोनों तरफ एक साकेट में दोनों तरफ आपका टेस्ट जल रहा है तो सबसे पहले क्या करना चाहिए क्योंकि यह फाल्ट होता है तभी दोनों तरफ लाइट आता है तो चलिए दोस्तों इसको पहले सबसे पहले क्या करेंगे को चेक करेंगे तो दोस्तों सबसे पहले हमारा फेस जो है यहां पर आ रहा है और न्यूटल को चेक करेंगे तो न्यूटल अभी देखिए न्यूटल में भी फेस बता रहा है यानि फेस में तो फेस बताई रहा है न्यूटल में भी फेस बता रह कि दोस्तों यहीं लग राएं कि नीवटल जो है नीवटल का तार जो है जी से लाइट नहीं जलना काम करेंगे एं थोड़ा थोड़ा इसको करेंगे कि यहीं है कि दुसरा है दोस्तों अगर नैं है आप तो ठोड़ा सावधानिया जरूर रखिए अगर एलक्टिशन है तो इस मुश्किन नहीं आप जैसे काम करिया आपको मालूम है कि क्या चीज़ से हमें बचना है क्या चीज़ से नहीं बचना है तो में निटल को मझे खोलते हैं और क्या चीज़ इसमें प्रोग्लम है जो ऐसा हो रहा है है कि दोस्तों देखिए हमारा में लिटल को ब्रेक हो जाने के वज़े से यह तार इसमें लगा था यह टूट गया है इसीगा वज़े से इसमें दोने तरफ साकेट मैं फ्रेस तो सलिया इसको पहले हम जोडते हैं जोडने से पहले क्या करेंगे है इसको फ्ति पिलाष छिल लेंगे पिलास से चीलने बाद इसको जो है नुटेल में जोड़ेंगे और देखेंगे स retard हो रहा है कि नहीं थोड़ा रूम में अंधेरा है इसके उज़े से वीडियो साफ नहीं आ पारा है तो दोस्तों इसको छिल लिये हैं छिलने के बाद यह जो तार जो छुटा हुआ है एक तार यह है और दूसरा फैन का कि एक तार यह मेन वाला दूसरा तार हमारा यह है तुसरा एक कहरेंगे बारी बारी भारी से ठोड़ा चेक करेंगे ताखिमेने पथा चले कि यह नींटल का तार है कि दूसरा तार है पर देखिवे अभी साम पर रखने से क्या होता है एंडिकेटर जलता है देखिए घर आ होगा आपको है इस तार पर रखते हैं तो यही है तो क्या करेंगे यह यह और टूटा हुआ जिससे सबकार सप्लाई गया है पूरे रूम का इस पने इसको टूटा पड़ा था इसको क्या करेंगे जोडने के बाद आपको दिखा देखिए फैन भी चला सब कुछ इसी से चालू हो गया है तो क्या करेंगे दोस्तों इसमें टूटा हुआ था तो सा बटन बन कर लेंगे बटन बन करने के बाद इस नीटल को जोड़ेंगे और जोड़ कर साकिट में लगाएंगे फिर आपको चेक कराएंगे तो दोस्तों तार जोड़ चुका है अब इसको क्या करेंगे जो हमारे जिसमें लगा हुआ था जिस पॉइंट में ये नीटल लगा हुआ था उसका एक पूरा खोल लेंगे खोलने के बाद इस तार को पिलास से पकड़ेंगे अगर लाइट बंद करने वाला है तो आप लाइट बंद कर सकते हैं नहीं बंद करने वाला थो थोड़ा सावधानिया से जोड़ भी सकते हैं तो दोस्तों इसमें हमने तो दो तो इसी पॉइंट में जुड़ा हुआ था तो क्या करेंगे इसको टाइट कर रहे हैं अच्छे से टाइट करने के बाद अब इसका बोड यह है चेक करेंगे एक बटन दबा के देखिए लाइट पहुंच गया है कितना अच्छा से लाइट जलने वाले लाइट भी शुरूम का जल चुका है अब फैन चला के देखेंगे तो फैन भी चल रहा है देखिए दोस्तों फैन भी चल रहा है और लाइट भी जल रहा है तो दोस्तों इस तरीके से हमारा फाल्ट जो है मिल चुका है अब इसको क्या करेंगे टाइट कर देना हैं सबसे पहले हम क्या करें आपको बताएंगे यहां पी au Californie से रहे हैं और कि देख रहेंगे करता है करके तिन छार जो है नीटल का तार नीचे आया है इस्ही जोडतार इस प्वाइंट में टाइट का दिए है और का तार देखिए ब्लेग कुलर का है इसमें क्यों सूच के नीचे वाले पॉएंट के जोड़ दिये हैं वहां से एक तार कनेक्ट करें दूसरे वाले लाइन में इस उच के नीचे वाले पौइंट में जोड़ दें एक पिला कलर का तार देख रहे हैं किसी रूम में गया हुआ है यांसे और जो है यह जो अप उपर के साइड में देख रहे हैं यह सब क्या है हाफ है मतलब एक सूच का एक बलब का एक फैन का एक ऐसे सब का एक आया हुआ है चले दोस्तों इसको बोर्ड को टाइट करते हैं टाइट करके आपको दिखाते हैं तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जो है connection complete हो चुका है कि यहाँ पर देखिए नट लगाने के लिए इसे पॉइंट दिये हैं मगर थोड़ा गडबर है तेज को जैसे थोड़ा परसानी जहलना पड़ सकता है कि दोस्तों इस तरीके से हमने चारों नट को फसा लिये हैं फसाने के बाद इसको टाइट करेंगा अच्छे से टाइट कर देंगे ताकि बोड इधर उधर ना घुमें इसकुरू टाइट करने का समय टेस्टर का इस्तमाना करें अगर हो राए ठोड़ा बहुत काम चलने वाला तो कर दीजिए नहीं तो ज़्यादा उमीद करिए कि हम स्कुरू ड्राइबर से ही काम करें दोस्तों इसको बारी बारी से सब को टाइट कर लेना है कि टाइट करता समय इस चीज का ध्यान देखिए यहां पर तार लिकल चुका है तो इसको दबा देंगे अंदर के साइड और इसको सीधा देखना है मतलब लेवल करके इसको टाइट करना है पता चला एक टाइट कर दिये एक कोना इधर जा रहा एक कोना उधर जा रहा तो आपको इस चीज का ध्यान जरूर देना है कि बोड़ सीधा लगेगा तभी अच्छा लगेगा ठेल कि डाहिए पर दोस्तों किसने अच्छे टाइट हो चुका है यह उसके बाद इसका कभर जो है इसका हो लगाएगा ने सीमने हैं देख लेंगे किस तरफ शिधा यह सश्वर्व्made अधर भें फेंट हैं इसको ऐसे लगाएंगे और ऐसी तरीके से इसको अग्दम बराबर करके इसे ठोग देंगे देखिए कितना अच्छा बोड लग चुका दोस्तों यह बारा मडलर बोड है बारा मडलर किस चीज़ से है कैसे पहचानेंगा हम बारा मडलर है तो देखिए इसमें यह साखेट के जगह यहां दो सूच लगता है यहां भी दो सूच लगता है तो नीचे के साइड में से नीचे के साइड में छे सूच लगता है उपर के साइड में छे सूच लगता है देखिए एक दो तीन चार पांच छे लगा हुआ ऐसे नीचे छे लगेगा तो छे और शे कितना हुआ लाइभ 12-12 मोर्डलर सूच हो गया साखेट नहीं जोड़ा जाता है न अंडिना जोड़ा जाता तोаки देखना की अंडिकेटर सेम सेम है जतना जबाइभा गया इस तरीके से ना कि कितने सोच इसमें आ रहें जितना सोच 캗 का या दन नियावाद हमारे च्यानल सब्सक्राइब सब्सक्राल बीडियो कैसे लगा लाइक और कमेंट ज़रूर करें अगर हमें कुछ पुछ सबना है तो फोलौ करना चले देश्टर Voilà झाल झाल